नमस्कार एक और वड़ी खबर जहर खंड के लोहर दगा से आई है जो की रिष्टों को तार-तार कर देने वाली है हर कोई सोचने पर मजबूर है इस खबर के बारे माँ आपको देंगे शंपूर जानकारी विस्थार से यदि पहली बार आप इस चैनल पाए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करना फिल्कुल फिना फूल है आप किस राज्जे से हैं कॉमेंट करकर शरूर बताएं क्योंकि आपके राज्जे की भी ताज़क ख़वरें आप तक शरूर पहुचेंगे बताए जारा है जहर कंड के लोहर दगा में सगे भाई ने अपनी दो फेनों के साथ गलत काम किया इतना नहीं जब वेटियों को बचाने के लिए उसकी मा आई तो मा के साथ भी असलियल हरकते की और गलत काम करने का अफ्यास किया बीते तीन साल से यह नावाले के छोटी बहन के साथ गलत काम करता आ रहा है जब 19 साल के बेटी हुसेन अंसारी की करतूत से मा तंग आ गई तब महिले थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई आरोफी हुसेन अंसारी को पुलिस द्वारा गरपतार कर ले गया है और उसे जेल फेज दिया है लेकिन जो इसने एक घटना को अंजाम दिया है जो रिस्तों को तारतार कर रही है ये बेहेदी चोकाने वाली है वही महिला थाना प्रभारी जोसिपना एंबरम ने मीडिया को बताया कि पीडिता की मा ने पुलिस को एक के रिपोर्ट दर्ज कराई है लोहर दगा सेरी चेतरे के यूबक हुसेन अंसारी ने अपनी सागी दो वेहनों को हवस का सिकार बनाया इसके बाद उसने मा के साथ भी असलील हरकते की और यहां पर सबसे बड़ी बात है तो ख़वर ये है कि जो रिस्तों को तारतार कर देने वाली ये ख़वर आई है इससे हर कोई हिरान में है जानकारे के मताविक आरोफी हुसेन अंसारी छोटी बहन के साथ करेव तीन साल से गलत काप करता रहा है लेकिन जब बड़ी बहन के साथ भी घटना घटीत होने को रही तो बड़ी बहन ने सूर मचाया इसे में छोटी बहन उसको बचाने के लिए आई लेकिन चाकू के और उसके सहोग देने के लिए मा भी उनके साथ जाती है ऐसे में एकसर घर से भार रहते हैं परिवार को बेटे के चरित पर पहले ही सकता लोकलाज से सभी चुप थे लेकिन जब बड़ी भेन के साथ जबर दस्ती की तो परिवार का समर तूट गया और उन्होंने ठाने में रिपोर्ट दर्ज करा दी हलाकि इसे गर्पतर करकर जेल विज दिया है देते रहेंगे ताजा खबरें बने रहे हैं स्ट्वेंटी फॉर निउज के साथ